Hi guys, welcome Anu Sharma blogs. आज हम लोग जानेंगे आईसीआरए में मोस्ट एक्सेप्टेड क्वेश्चन, जो कि फिजिक्स के न्यूमेरिकल जितने भी आ रहे हैं यहाँ पे हम लोग सीखेंगे। हम लोग जानते हैं लेंस दो तरह का होता है, कॉनकेव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस। कॉनकेव लेंस पे क्वेश्चन आया हुआ था मेरे शिफ्ट में, थर्ड शिफ्ट दो मार्च के शिफ्ट में। U equal to minus, U हमेशा जो है माइनस में रखते हैं। U हम लोग जानते हैं क्या होता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। F क्या होता है, फोकल लेंथ होता है, और V हमको इमेज डिस्टेंस होता है जो हमको निकालना होता है ज्यादातर केसेस में। तो U जो कॉन्केव लेंस है आपको पता होना चाहिए कि उसमें U की वैल्यू माइनस में होती है, फोकल लेंथ माइनस होता है। सबसे इंपॉर्टेंट है फोकल लेंथ, आपको पता होना चाहिए U F जो है माइनस में होता है कॉन्केव लेंस में। और हमको लेंस फॉर्मूला पता होना चाहिए one upon F equal to one upon V minus one upon U. उसी तरह कॉन्वेक्स लेंस में यू की वैल्यू निगेटिव होती है और फोकल लेंथ यहाँ पे पॉजिटिव होता है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके, उसके बाद हम लोग जानेंगे कॉन्केव मिरर के बारे में, कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के बारे में। तो कॉन्केव मिरर का फॉर्मूला होता है one upon F, one upon F equal to one upon V plus one upon V. इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन आ रहा है, इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन आ रहा है। कॉन्केव मिरर में यू की वैल्यू माइनस में होती है, एफ की वैल्यू माइनस में होती है और वी हमको निकालना होता है ज्यादातर केसेस में। और कॉन्वेक्स में फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, कॉन्वेक्स में फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है और यू की वैल्यू निगेटिव होती है। हम लोग जानते हैं एफ क्या है, फोकल लेंथ है, सी क्या है, इस रोक रोक रोक। अगला, अगला टॉपिक है मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन से गाइस क्वेश्चन आ रहा है, इसका मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, H one upon H two equal to minus V upon U. H one क्या है, हमारा ऑब्जेक्ट हाइट है, एच टू क्या है, इमेज हाइट है, और वी क्या है, इमेज डिस्टेंस है, यू है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। आप में, आपको इसमें से तीन वैल्यू दी होगी, आपको एक कोई वैल्यू निकालनी होगी। जैसे कि मान लीजिए आपको एच वन की वैल्यू दी है, वी की वैल्यू दी है और यू की वैल्यू दी है और वी की वैल्यू दी है, तो आपको एच टू की वैल्यू यानी इमेज हाइट पूछी होगी तो आपको निकाल सकते हैं। उसी तरह अगला टॉपिक हमारा आता है रेजिस्टेंस का। रेजिस्टेंस पे गाइस सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, दो से तीन क्वेश्चन इस पे आ रहे हैं और इस पे सिंपल से एक फॉर्मूला है, आर एक फॉर्मूला जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, R is equal to rho L upon A. इसमें डायरेक्ट पूछ लिया जा रहा है कि अगर लेंथ को बढ़ाएंगे या फिर घटाएंगे तो रेजिस्टेंस पे क्या फर्क पड़ेगा, या फिर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे अगर इसको बढ़ाएंगे या फिर घटाएंगे तो उस पर क्या रेजिस्टेंस का फर्क पड़ेगा। गाइस इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है। उसके बाद हम लोग जानते हैं सीरीज पे क्वेश्चन अगर निकालना होता है रेजिस्टेंस में तो सिंपली हम लोग ऐड कर देते हैं। मान लीजिए जैसे इस क्वेश्चन में दिखा है कि इसमें सीरीज में निकालना है तो आर इक्वल टू होता है R one plus R two, यानी इन दो, ये टू ओम है, ये थ्री ओम है, इन दोनों को डायरेक्ट आप ऐड कर, ऐड कर दीजिए तो फाइव ओम आ गया। इस तरह से क्वेश्चन आ रहा है। और उसका अगर पैरेलल में तो आर इक्वल टू होता है one upon R plus R upon two. तो इसमें क्या करेंगे, मान लीजिए इसमें पैरेलल में दिया हुआ तो इसको दोनों वैल्यू रख के आप इसको आगे करके इस तरह सॉल्व कर लेंगे इसको।
उसका नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक है गाइज, आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, V equal to I R. इसमें क्या होगा सर, दो, दो चीजें आपको दी होंगी, जैसे V की वैल्यू क्या होगी, V हमारा वोल्टेज है, V हमारा वोल्टेज है, I हमारा करंट है, R हमारा रेजिस्टेंस है। गाइज जो बैटरी की वैल्यू होती है, जैसे हमारा, हमारा बैटरी बना होता है, उस पर, अ, बैटरी बना होता है और लिखा रहता है जैसे 20 वोल्ट, यही हमारा V की वैल्यू होती है गाइज। और करंट, करंट आपको, अ, या निकालना होगा या तो रेजिस्टेंस निकालना होगा। इसको हम लोग इस पे इस फॉर्मूला का यूज करके इसको सॉल्व कर लेंगे। अगर कहीं पे लिखा हुआ कि पा-, पावर कितना डिसिपेट हो रहा है, कितना पावर लॉस हो रहा है, तो पावर हमको निकालना पड़ेगा गाइज। उसके लिए फॉर्मूला है P equal to I square और R। P हमारा पावर है, I current है और R resistance है। उसके बाद गाइज क्वेश्चन आ रहा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे, तो उसके पहले हम लोग थोड़ा सा रिफ्रैक्शन के बारे में समझेंगे। इस पे गाइज, अ, कल के शिफ्ट में एक क्वेश्चन आया हुआ था। ये हमारा रेयरर मीडियम है और ये हमारा जो ये ग्लास है वो हमारा डेंसर मीडियम है। तो जब भी रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जाता है रे ऑफ लाइट, तो बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल होता है, बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल। अगर, और अगर, अ, डेंसर, अगर डेंसर से रेयरर की तरफ से जाता है तो bend outward, outward normal, outward, ये देखिए बाहर की तरफ जा रहा है ये रेज। और उसके बाद इस, इस फॉर्मूले पे भी क्वेश्चन गाइज आ रहा है, एक क्वेश्चन इस पे एकदम कंफर्म आ रहा है, n equal to C upon V। दो वैल्यू दी होगी, आप उसको डायरेक्ट डिवाइड कर देंगे तो आपको उसकी वैल्यू मिल जाएगी। और एक हम लोग एक, एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में अगले आ सकता है, जैसे कि स्नेल्स लॉ क्या होता है। स्नेल्स लॉ का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए गाइज, साइन आई अपॉन में साइन आर. ये आई क्या है, इंसिडेंट एंगल है, और आर क्या है, रिफ्रैक्टेड एंगल है। इसी को सेकंड स्नेल्स लॉ को ही बोलते हैं, सेकंड लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन भी बोला जाता है। उसके बाद गाइज अगला टॉपिक है power of lens. Power of lens पे भी गाइज एक से दो क्वेश्चन आ रहे हैं। Power of lens equal to होता है वन अपॉन एफ। एफ क्या है हमारा, अ, गाइज, फोकल लेंथ। एफ क्या है हमारा, फोकल लेंथ है गाइज। और ये फोकल लेंथ हमेशा जो है मीटर में ही होना चाहिए, ये फोकल लेंथ हमारा मीटर में ही होना चाहिए। और टोटल पावर अगर निकालने को बोला तो आप सिंपली दो, जो दो पावर दिया हुआ उसको आप डायरेक्टली, अम, ऐड कर सकते हैं guys. Thank you for, uh, support and please subscribe the channel and like and share.